नमस्कार चुबली वाज में आपका बहुत बहुत स्वागत है बॉलिवूड में इन दिनों अपने फिल्म सुपर हिट करवाने के जितनी जद्दो जहद होती है उतनी ही पहले भी हुआ करती थी ऐसे में जब किसी स्टार्क इंट्री होती है तो उसे लगता है कि वो आखिर किस तरह से अपने जिन्दगी में सफल होगा फिल्मे दुनिया में कदम रखने के लिए सभी को पापड बेलने पड़ते हैं कुछ ऐसा ही हुआ था जितेंद्र के साथ भी बॉलिवुड में जंपिंग जैक के नाम से मशूर जितेंद्र को ये नाम यूँ ही नहीं मिला इसके लिए उन्होंने पहुत से पापड बेले और लगाई एक अनुकी ट्रिक जितेंद्र के पिता फिल्मे दुनिया में सामान सप्लाई करने का काम किया करते थे एक बार जब सेट पर समान पहुँचाने के लिए जितेंद्र पहुँचे तो उन्हें फिल्म निर्माता ने हीरो बनने का ओफर दिया शुरुवात में तो जितेंद्र ने ये ओफर ठुकरा दिया लेकिन बाद में वो तयार हो गए बॉलिवुड में अपनी एंट्री फिल्म गीत गाया पत्थरों ने से उन्होंने ली ये फिल्म वी शांतराम की फिल्म थी वैसे वी शांतराम ने एक फिल्म में सबसे पहले जितेंद्र को शारदा जो अभिनेत्री थी उनका बॉड़ी डबल बनने के लिए कहा था और जितेंद्र ने पहली बार फिल्मों में कदम रखा था एक हिरोईन के रूप में ये बाद जादा लोग नहीं जानते वैसे जितेंद्र का नाम भी उस फिल्म में नहीं आया था और इसके बाद ही उन्हें लिया गया इस फिल्म में जिसका नाम था गीत गाया पत्थरों ने उनकी फिल्में तो हिट होती ही थी यानि वी शांता नाम की जो फिल्में हुआ करती थी वो तो हिट होती थी उनका एक अलग ही दर्शक वर्ग था इसके ठीक बात उनकी ही दूसरे फिल्म, बून जो बन गए मोटी, इस फिलमे में जितेंद्र को उन्होंने काम दिया और इसे फिल्म के दौरान जितेंद्र ने फर्ज फिल्म की शूरू कर दी थी ऐसे में उन्हें किसी भी तरह अपनी ये फिल्म यानि कि फर्ज जो फिल्म थी उसे हिट करवाना था क्योंकि बाकी जो दो फिल्मे थी वो वी शांतराम की वजह से हिट हो रही थी जितेंद्र को अपने नाम से हिट होने वाले फिल्मे भी चाहिए थी क्योंकि इसकी वजह से ही उन्हें फिल्म डिस्ट्री में आगे काम मिलता तो इसलिए बहुत जरूरी था कि फर्ज जो फिल्म थी वो हिट हो और इसी फिल्म की बदौलत उन्हें यानि के जितेंडर को कमर्शिली हिट फिल्मी हीरो का खिताब भी मिलता शुरुआत में फिल्म फर्ज को खास सफलता मिलती नहीं दिखी यहां तक की ट्रेड अनलिस्ट ने तो फिल्म को फ्रॉप तक करार दे दिया था पर जितें रहार मानने वाले नहीं थे उन्हें ये यकीन था कि अगर फिल्म 15 हफतों के लिए टिक जाए सिनेमा में तो उसस अफल हो जाएगी और फिल्म रिलीज हो गई थी 12 हफतों से जादा का समय हो गया था दर्शक नहीं आ रहे थे फिल्म में देखने के लिए फिल्म देखने के लिए फर्स को तो ऐसा लग रहा था कि अब कहीं सिनेमा घर वाले हैं वो इस फिल्म को कहीं उतार न दी तो बारह हफते से ज़्यादा का समय हो चुका था फिल्म रिलीज होकर और दर्शकों का प्यार ना पाने के कारण फिल्म तो किसी भी वक्त सिनेमा घर से बाहर निकलने को तयार थी आखिरकार जितेंद्र ने एक बड़ा दाओं खेला और सारी टिकटें खुद ही खरीद ली उनका ये पैंतरा काम आया फिल्म फ्लॉप होते होते हिट हो गई बलकि आज भी जितेंद्र को जम्पिंग जैक के नाम से जाना जाता है और जितेंद्र ने इसके बात कई हिट फिल्में दी तक्रीबन 100 से ज्यादा हिट फिल्मे जितेंद्र ने अपने नाम की है और एक समय वो भी था जो उन्होंने जो काम किया अगर उनकी फिल्म के लिए वो काम नहीं करते सारे टिक्टे नहीं खरेते तो शायद वो फिल्म उनकी हिट नहीं होती और उनका करियर समापत भी हो सकता था लेकिन जितेंदर ने वो काम किया जिससे उन्हें हिट होने से कोई रोक नहीं पाया आपको क्या लगता है क्या आप जितेंदर की फिल्म में देखते हैं हमें बताईएगा और कौन से फिल्में हैं आपकी पसंदीदा ये भी बताईएगा और हम आपके लिए लाते रहेंगे बॉलिवुड से जुड़ी खबरे जुड़ी रहे हमारे चैनल के साथ नमस्कार